हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। हमारे चैनल में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम शिमला मिर्च की सब्ज़ी बनाने वाले हैं। तो इसके लिए हम देखिए सब्ज़ी शिमला मिर्च और आलू को काट लिए हैं और ये मसाला लिए हैं, धनिया, जीरा, मिर्च, तेज़पत्ता और ये लहसुन, प्याज और तीन मिर्चा लिए हैं। और ये देखिए हम टमाटर को भी काट चुके हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए अब हम कढ़ाई को गर्म करते हैं, इसमें तेल डालते हैं। अब तेल गर्म हो चुका है तो इसमें हम मेथी डाल देते हैं और प्याज डालकर और लाल होने तक इसको हम भून लेंगे। फ्रेंड्स देखिए, और प्याज भुना रहा है। तो फ्रेंड्स देखिए, प्याज लाल भुना चुका है तो इसमें हम अब आलू डाल देते हैं और इसको अच्छी तरह से हम भून लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, अब आलू लगभग भुना चुका है तो इसमें अब शिमला मिर्च को डाल देंगे और उसको भी हम अच्छी तरह से भून लेंगे। तो ये हम सब्ज़ी जो शिमला मिर्च काट कर रखे थे उसको डाल दिए और उसको अच्छी तरह से चला चला कर भून लेंगे अच्छी तरह से। और ये जो हम मसाला पीसे थे सो अब हम इसमें डाल दिए और इसको भी अच्छी तरह से चलाकर भून लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, तो मसाला भुना चुका है तो इसमें अब हल्दी और लाल मिर्च, नमक सब डालकर इसको अच्छी तरह से फिर भून लेते हैं। तो देखिए हम लाल मिर्च डाल लिए और ये नमक डाल लिए। अब इसको फिर से अच्छी तरह से भून लेंगे। फ्रेंड्स, सब्ज़ी भूनने से ही अच्छा लगता है। देखिए बहुत अच्छी तरह से भुना चुका है। तो फ्रेंड्स, अब इसमें हम ये टमाटर काटे थे सो डाल दिए और इसको भी अच्छी तरह से चला लेते हैं। अब ये मसाला बढ़िया से भुना चुका है तो ये कढ़ाई में सटने लगा है। तो अब चलिए इसमें थोड़ा सा हम पानी डालकर और इसको ढक देते हैं। ये हम पानी डाल चुके और इसको थोड़े देर के लिए ढक देते हैं। सब्ज़ी तो भुनते भुनते पक चुका है, लेकिन इसको थोड़ा सा और पका लेते हैं। तो इसको हम ढक देते हैं थोड़ी देर के लिए।
देखिए फ्रेंड्स तो सब्ज़ी अब पक चुका है। देखिए आलू कितना सॉफ्ट हो चुका है। देखिए टूट रहा है बढ़िया से। फ्रेंड्स, ये आलू और शिमला मिर्च की सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनता है। देखिए फ्रेंड्स, ये आलू और शिमला मिर्च की सब्ज़ी बनकर रेडी हो चुका है और कितना शानदार दिख रहा है। तो फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो इसे लाइक, सब्सक्राइब करें और पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।